Welcome to Jeevan Jyoti classes. तो आज हम बात करने वाले हैं बेसिक तौर पे न्यूमेरिकल्स के बारे में। इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड जितनी सारी भी न्यूमेरिकल्स होगी आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, उसको सॉल्व करेंगे और समझेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं फर्स्ट न्यूमेरिकल पे, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जिसका रेसिस्टेंस है 60 ओम, ओके, और जिसका पोटेंशियल डिफरेंस है 230 वोल्ट, और हमें बताना है कि उस बल्ब के अंदर कितना करंट का फ्लो हो रहा है, ओके। तो दो तीन चीजें दी हुई है। जब से सबसे पहले न्यूमेरिकल सॉल्व करने से के लिए हम ये चीजें चेक करते हैं कि हमारे पास गिवन क्या है, ठीक है। तो हमारे पास गिवन क्या क्या है और क्या फाइंड करना है, दो चीजें जानना बहुत जरूरी है। उसके बाद न्यूमेरिकल बिल्कुल आसान हो जाता है। हमारे पास गिवन क्या है और हमें निकालना क्या है, बस, क्लियर। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास रेसिस्टेंस है 60 ओम का, जो बल्ब का रेसिस्टेंस है, ओके, और पोटेंशियल दिया है 230 वोल्ट। तो हमें निकालना है करंट, क्लियर। तो करंट is equal to क्या होता है, V by are, यही होता है। तो V by are अगर होता है तो बात करते हैं 230 बाई 60 इक्वल टू जो भी आएगा यहां पे लिख लेंगे 3.5, कितना आया 260 यानी 3.83 एम्पेयर, ओके। तो ये हमारे पास आंसर आ गया, बिल्कुल आसान है। तो इसी तरह बहुत सारे न्यूमेरिकल्स अपन करेंगे। तो चलिए आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। तो जैसा आप फिगर में देख रहे हैं, ठीक है, तो एक फिगर दिया हुआ है हमारे पास, एक सर्किट डायग्राम है। तो हमें इसमें बताना है कि जो इसमें सेल लगा हुआ है, ठीक है, 0.5 एम्पेयर का जो इससे करंट निकल रहा है, तो उसमें पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, जबकि रेसिस्टेंस आपके पास 5 ओम दिया हुआ है। गिवन क्या है, रेसिस्टेंस 5 ओम, करंट हमारे पास गिवन है कितना है देख लीजिए, तो करंट का गिवन कितना है 0.5 एम्पेयर। तो ये करंट हो गया। हमें क्या निकालना है, पोटेंशियल डिफरेंस। तो हमें पता है कि I equal to V by R था, ठीक है। तो V equal to क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई अगर करते हैं V equal to I R, यानी V I का वैल्यू पता है हमें, R भी पता है, क्या होगा 2.5 वोल्ट। तो ये हमारे पास पोटेंशियल निकल गया, ठीक है।
ये तो बेसिक क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेवल अप करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो आपको पता है कि जब भी सीरीज में कनेक्शंस रहता है, रेसिस्टेंस सीरीज में ऐड होता है, तो हम टोटल रेसिस्टेंस निकालने के लिए सारे रेसिस्टेंस को ऐड कर देते हैं, पता है ना। यानी जो टोटल रेसिस्टेंस है, रेसिस्टेंस इफेक्ट भी बोल सकते हैं, कितना इफेक्टिव रेसिस्टेंस हो रहा है, ठीक है। तो इफेक्टिव रेसिस्टेंस इक्वल टू हमें पता है क्या होता है, आर, अगर इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालना है तो R1 plus R2 plus R3, जितना सारा सीरीज में रहे इस सबको ऐड कर देते हैं बेसिक तौर पर। तो इस ये कब होता है, जब कनेक्शन जो है, कनेक्शन इन सीरीज, जब कनेक्शन सीरीज में होता है तब। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से। तो आइए सबसे पहले इनकी प्रॉब्लम्स देखते हैं, ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए क्वेश्चंस पे आते हैं। तो सबसे पहले दिया हुआ है find the effective resistance 1 ohm, 10 ohm and 4 ohm resistance are connected in series. तो एक रेसिस्टेंस है 1 ओम का, दूसरा रेसिस्टेंस है 10 ओम का और तीसरा रेसिस्टेंस है 4 ओम का। तो ये सब कनेक्शन कैसा है, सीरीज में कनेक्शन है। तो सीरीज में अगर कनेक्शन है और इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालना है तो R1 plus R2 plus R3, 1 plus 10 plus 4 equal to 15। बिल्कुल क्लियर है, मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम्स नहीं आना चाहिए, ठीक है। अगर दूसरी पॉइंट अगर आते हैं हम कि यही कनेक्शंस अगर पैरेलल में आ गया, ठीक है, तो पैरेलल में कनेक्शन जब होता है तो उस कंडीशन में किस तरह की इफेक्टिव रेजिस्टेंस कैसे निकालते हैं, हमने पढ़ा हुआ है पिछले वीडियोज में, लेकिन फिर भी समझ लेते हैं। अगर कनेक्शन पैरेलल हो तो, कनेक्शन इन पैरेलल, अगर कनेक्शन पैरेलल हो तो क्या करेंगे, तो 1 by R effective resistance equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 1 by Rn। तो ये कब यूज करते हैं, जब कनेक्शन पैरेलल में हो। लेकिन मेन प्रॉब्लम क्या आता है बच्चों को कि यही समझ नहीं आता है कि किस कंडीशंस में जो कनेक्शन है वो सीरीज में है और किस कंडीशन में जो कनेक्शन है वो पैरेलल में है। बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि कनेक्शन सीरीज में कब होगा और कनेक्शन पैरेलल में कब होगा। तो कनेक्शन सीरीज में तब होता है जब करंट का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है। मान लीजिए करंट आ रहा है और एक वायर से चलता जा रहा है, बीच में बहुत सारे रेसिस्टेंस लगे हो रहे हैं, लेकिन उसका जो रूट है वो डाइवर्ट नहीं हो रहा है, रूट चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है।
तो ऐसे कनेक्शन जो होंगे वो सीरीज कनेक्शंस होंगे। सपोज एक अपनी तरफ से मैं समझा देता हूं कि ये मान लीजिए एक वायर है, इधर से करंट आ रहा है, यहाँ एक बल्ब लगा दिए, ठीक है, यहाँ एक फैन लगा दिए, ठीक है, यहाँ एक हीटर लगा दिए, गीजर मान लीजिए लगा दिए, तो अलग अलग चीजें लगा रहे हैं और जो करंट है उसका बंटवारा नहीं कर रहे हैं। तो इस तरह की जब कनेक्शंस आती है इसको क्या बोलते हैं, कनेक्शन इन सीरीज। लेकिन कनेक्शन पैरेलल कब होता है कि मान लीजिए कि ये आ रहा है हमारे पास करंट, एक वायर इधर चला गया मान लीजिए बल्ब के लिए, दूसरा वायर यहीं से इधर चला गया फैन के लिए, ठीक है, एक वायर इधर भी चला गया अदर वर्क के लिए। तो यहाँ पे जो करंट है वो चारों तरफ बढ़ जा रहा है, तो यहाँ रूट क्या हो रहा है, डाइवर्ट हो रहा है। तो इस तरह का जब कनेक्शंस आता है वो पैरेलल कनेक्शंस होता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। जो पैरेलल कनेक्शंस होता है उसमें करंट का बंटवारा हो जाता है, करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। लेकिन जो बेसिक तौर पर सीरीज कनेक्शन होता है उसमें करंट का बंटवारा नहीं होता है। तो चलिए आते हैं बिना समय गवाए नेक्स्ट क्वेश्चन के। जो पैरेलल कनेक्शन का पहला क्वेश्चन ऐसा है कि फाइंड इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस या इफेक्टिव रेसिस्टेंस फाइंड करना है, जिसमें एक रेसिस्टेंस 3 ओम का है और दूसरा रेसिस्टेंस 6 ओम का है और दोनों पैरेलल कनेक्टेड है। मान लीजिए एक ऐसे आ रहा होगा, ऐसे कनेक्टेड कनेक्शन है, ठीक है, ऐसे, तो ये 3 ओम है, ये 6 ओम है। तो हमें निकालना है इसका इफेक्टिव रेसिस्टेंस। क्या होता है, R1 plus R2, ये होगा। ध्यान से देखो, effective resistance 1 by effective resistance equal to 1 by R1 plus 1 by R2। तो इसके बाद क्या करेंगे, 1 by 3 plus 1 by 6 यानी 3 by 6 equal to 1 by 2। अगर 1 by effective resistance equal to 1 by 2 तो effective resistance equal to 2 ohm। Comparison कर देंगे इसका और इसका, ऊपर तो दोनों सेम है, तो इफेक्टिव रेसिस्टेंस क्या हो गया, 2 ओम। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जैसा कि आप फिगर देख रहे हैं, ठीक है, तो हमारे पास एक फिगर दिया हुआ है जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो उसमें इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालना है ए और बी के बीच में, बी और सी के बीच में और ए और सी के बीच में। तो सबसे पहले ए और बी के बीच में इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे, तो ए जो है यहाँ है, मान लीजिए इस तरह का दिया हुआ है, ठीक है, ये बी है। तो इन दोनों के बीच में इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो इफेक्टिव रेसिस्टेंस अगर निकालना है तो ये दोनों तो पैरेलल है, यहां से यहां तो करंट जो है इधर से भी जा सकता है, इधर से भी जा सकता है, यानी पैरेलल है, करंट का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ठीक है। तो करंट का डिस्ट्रीब्यूशन अगर हो रहा है यानी पैरेलल है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं are dash. Are dash मान लेते हैं कि जो ए से बी का जो इफेक्टिव रेसिस्टेंस है वो are dash है, ठीक है, अलग नाम देना था इसलिए, या फिर हम बोल सकते हैं कि RAB। Clear. तो RAB equal to 1/3 plus 1/6, तो हमारे पास 3/6 यानी 1/2। तो RAB equal to क्या आया, 2 ओम, ऐसा देख सकते हैं। तो RAB equal to क्या आया, 2 ओम आ गया। अब आते हैं दूसरा भाई, बी से और बी और सी के बीच में इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालने के लिए। तो बी और सी के बीच में निकालना है, तो मान लीजिए ये बी है, ठीक है, तो इस तरह का फिगर कुछ दिख रहा है आपके पास, है कि नहीं, ये सी है। तो यहां पे जो रेसिस्टेंस है वो कितना है, 6 ओम है, ये भी 6 ओम है और ये कितना है, 6 ओम है, तीनों इक्वल है। क्लियर। अगर तीनों इक्वल है तो तीनों को निकालना है कि 1 by RBC equal to 1/6, 1/6 and 1/6। Clear है। अगर कॉमन लेते हैं तो 1 प्लस 1 प्लस 1, LCM लिए 6, 1 प्लस 1 प्लस 1 आ गया 1/2। तो यहां पर अगर देखेंगे कि RBC equal to 1/2, 1 by RBC equal to 1/2, यानी RBC equal to क्या होगा, 2 ओम। तो बी से सी के बीच में इफेक्टिव रेसिस्टेंस आ गया, कितना आया, 2 ओम का आया। अब निकालते हैं ए सी के बीच में, ठीक है, ए सी के बीच में निकालेंगे तो जैसे आप देख रहे हैं, मान लीजिए ये ए है, ये बी है और ये सी है, जबकि ए बी के बीच में हमारा जो रेसिस्टेंस आया है वो 2 ओम का आया है और बी और सी के बीच में हमारा रेसिस्टेंस आया है 2 ओम का आया है। तो ए बी सी तीनों तो एकदम सीरीज में है, ठीक है। जब सीरीज में रहता है तो क्या निकालते हैं, ठीक है, सीरीज में रहता है तो सिंपल सी बात है, हम ऐड कर देते हैं, टोटल रेसिस्टेंस को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। जब ऐड कर देंगे तो 2m plus 2 ohm equal to 4 ohm. Clear है। तो हमारे पास ये आंसर आया। ओके, तो जैसा आप फिगर में देख रहे हैं, ठीक है, तो हमें फाइंड करना है कि एक इलेक्ट्रिक सर्किट है जिसमें एक एमीटर लगा है, एक वोल्ट मीटर लगा है। तो हमें दोनों फाइंड करना है कि एमीटर में कितना करंट फ्लो हो रहा है, वोल्ट मीटर में कितना पोटेंशियल डिफरेंस तय किया जा रहा है। तो ये हम स्टडी से निकालेंगे, रीडिंग तय करेंगे। तो देखते हैं कि हमारे पास बेसिक तौर पे दो तरह की रेसिस्टेंस लगी हुई है, इस तरह का 4 ओम का और 2 ओम का, यही है। और इन्हीं के साथ एक 3 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, ओके मान लेते हैं इसे। और यहां पे जो है वोल्ट मीटर लगा हुआ है। क्लियर है? तो जब ये बात क्लियर है तो यहां पर देखिए, मान लीजिए इधर करंट है, कोई एमीटर लगा हुआ है, ओके। तो सबसे पहले ये कनेक्शन देखेंगे, कैसा कनेक्शन है, सीरीज में है। तो सीरीज में है तो इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालिए। जब इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालेंगे तो 4m plus 2m equal to 6m आ जाएगा, आ गया। तो 6m जब इफेक्टिव रेसिस्टेंस आ गया और हमारे पास पोटेंशियल टोटल पता है 3 वोल्ट है, तो I निकालेंगे V by R, V का वैल्यू पता है, R का वैल्यू भी पता है, 1/2 यानी 0.5 एम्पेयर। तो जो एमीटर है उससे 0.5 एम्पेयर का करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। दूसरी पॉइंट पे आते हैं, ठीक है। जब दूसरी पॉइंट पे आते हैं तो करंट का फ्लो तो इधर से हो रहा है, करंट का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ। तो अगर इसका पोटेंशियल निकालते हैं, बाय the way potential निकालते हैं इसका, तो क्या होता है, IR2 होगा। इसको अगर R1 माने हैं तो ये इसको क्या मान लेंगे, R2, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, R2। तो ये 0.5 है, ये कितना है, 2 है, तो क्या आ गया 1 वोल्ट। कितना आ गया, 1 वोल्ट। यहां पे पोटेंशियल डिफरेंस 1 वोल्ट का आएगा, यहां पे 2 वोल्ट का आएगा, टोटल 3 वोल्ट का आ जा रहा है। क्लियर है? तो और भी प्रॉब्लम्स है, ये तो नॉर्मल प्रॉब्लम है, थोड़ा सा लेवल अप करते हैं, इसमें आते हैं। तो हमारे पास 240 ओम का रेजिस्टर है और एक 20 ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है, टोटल 3 रेजिस्टेंस है और तीनों जो है पैरेलल में कनेक्शंस रखते हैं और जिससे 12 वोल्ट की एक पावर सप्लाई होती है, ठीक है। तो हमें बताना है इफेक्टिव रेसिस्टेंस क्या होगा और हमें ये भी बताना है कि कितना करंट फ्लो होगा ईच रेसिस्टेंस के अंदर, इंडिविजुअल एक रेसिस्टेंस के अंदर कितना करंट फ्लो होगा। तो ये दो चीजें हमें बताना है क्वेश्चन में। तो हमें समझ आ गया कि हमें दिया क्या है, हमें ये भी पता चल गया कि हमें निकालना क्या है। हम पहले भी बोले हैं कि सबसे पहले न्यूमेरिकल सॉल्व करने के से पहले आपको ये सोचना होगा कि हमारे पास गिवन क्या है और फिर ये सोचना होगा कि हमें निकालना क्या है। उस तरह से जब आप सोचेंगे तो आपके लिए न्यूमेरिकल बिल्कुल इजी हो जाएगा। तो चलिए आते हैं सबसे पहले R1, R2, R3 मान लेते हैं। ये है 40 ओम, ये है 40 ओम और ये है 20 ओम। अगर इफेक्टिव रेसिस्टेंस अगर निकालना है तो क्या करेंगे, इस तरह से ऐड करेंगे। जब इस तरह से ऐड करेंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, ऐड करके देख लीजिए, है कि नहीं। तो हमारे पास जो रिजल्ट आया वो आया 4/40 यानी 1/10। तो इफेक्टिव रेसिस्टेंस कितना होगा, अगर इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालेंगे तो इसको रेसिप्रोकल कीजिए, 10 ओम का आ गया। तो पहला क्वेश्चन तो सॉल्व हो गया जो बोल रहा था कि इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालना है, टोटल रेसिस्टेंस सर्किट में कितना होगा, 10 ओम का होगा। ठीक है, अब दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। इसी का बोल रहा है कि करंट का फ्लो कितना होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि करंट टोटल है कितना। ठीक है, या फिर हम लोग बारी बारी से भी देख लेते हैं। ओके, तो I1 equal to क्या होगा, V by R1, I2 equal to क्या होगा, V by R2, I3 equal to क्या होगा, V by R3। यही होगा। यहाँ पे पोटेंशियल तो कांस्टेंट होता है क्योंकि पैरेलल कनेक्शन है, यहाँ पर जो पोटेंशियल है वो डिफरेंट तो होता नहीं है। जब डिफरेंट नहीं होता है तो चलिए निकालते हैं। तो हमारे पास पोटेंशियल ऑलरेडी गिवन है, कितना है पोटेंशियल, 12 वोल्ट का है, है कि नहीं। तो 12/40, ये भी क्या होगा, 12/40, और ये क्या होगा, 12/20, यही है। क्लियर। तो जब हम इस तरह से निकालते हैं तो क्या आएगा, ध्यान दीजिए, 3/10, 3/10, ठीक है, और 3/5, 3/10, ओके। तो 0.6, 0.3, 0.3 और 0.6। तो ये हमारे पास करंट आ गया सारे रेसिस्टेंस के अंदर, जो भी रेसिस्टेंस थे। पहला रेसिस्टेंस में 0.3 एम्पेयर का करंट फ्लो होगा, दूसरा में भी सेम ही होगा क्योंकि दोनों का रेसिस्टेंस सेम है। थर्ड में 0.6 एम्पेयर का करंट का फ्लो हो रहा है। समझ में आ गई बातें, बहुत आसान है।
बस क्वेश्चन पढ़ना है और सॉल्व कर देना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी जो भी प्रॉब्लम्स किए वो बेसिक प्रॉब्लम था, कनेक्शन सीरीज में था या पैरेलल में था। अब जो क्वेश्चन करेंगे वो सीरीज पैरेलल दोनों में होगा एक ही साथ। तो ऐसे क्वेश्चन में बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि सीरीज कौन है और पैरेलल कौन है। तो पहले हमने कॉन्सेप्ट बता दिया है कि कैसे पहचानेंगे सीरीज कौन है और पैरेलल कौन है, तो उसी कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए देर यहाँ पे दिया हुआ है बेसिक तौर पे कि 5 रेसिस्टेंस है। पहला 5 ओम का है, दूसरा 10 ओम का है, तीसरा 15 ओम का है, चौथा 20 ओम का है और पांचवा 25 ओम का है। 5, 10, 15, 20, 25। उससे एक बैटरी कनेक्ट है 15 वोल्ट का। तो हमें दो चीजें बताना है, एक बताना है कि टोटल रेसिस्टेंस क्या होगा और दूसरा बताना है कि टोटल करंट का फ्लो सर्किट में कितना हो रहा है। दो चीजें बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारे पास सामने दिख रहा है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला और दूसरा जो रेजिस्टेंस है वो कितना है पहले लिख लो, R1, R2, R3, R4 and R5, ठीक है। 5, 10, 15, 20, 25। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से। ये तो गिवन है। जब ये गिवन है तो सबसे पहले हम फिगर देखते हैं तो हमें नजर आता है कि ये करंट का फ्लो हो रहा है जिसमें R1 और R2 जो है पैरेलल में कनेक्शन से रखते हैं। ऐसे ये 5 हो गया, ये 10 हो गया, इधर करंट आ रहा है। तो इन दोनों के बीच में सबसे पहले इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकालते हैं R1 और R2 के बीच में। तो R1 R2 के बीच में अगर निकालते हैं, ठीक है, क्या होगा 1/5 प्लस 1/10, क्लियर है, 3/10 है, ठीक है। अगर इफेक्टिव रेसिस्टेंस निकालते हैं तो क्या होगा 10/3 ओम। ओके, ये पॉइंट आ गई। अब 3, 4, 5 के बीच में निकालते हैं, दूसरी तरफ हम देखेंगे तो 3, 4, 5 के बीच में है कि नहीं। तो 3, 4, 5 के बीच में अगर हम निकालते हैं तो क्या होगा, तो वहां पे देख रहे हैं कि इस तरह का कोई फिगर है, तो ये हो गया R3, R4 और R5, इस सबका वैल्यू पता है। तो यहाँ पे अगर डबल डैश निकाल देते हैं, ठीक है, ऐसे वहां are effective डाले थे, यहाँ डबल डैश डाल देते हैं, नाम थोड़ा सा डिफरेंस कर देते हैं ताकि आइडेंटिफाई कर पाए। तो यहाँ पे होगा R3 plus R4 plus 1 by R5, ठीक है, 1 by R3 plus 1 by R4 plus 1 by R5, यानी कि 15, 20 और 25। जब इसकी एलसीएम हम लेने चलेंगे तो क्या होगा, ठीक है, तो चलिए चलते हैं। तो इसका एलसीएम आया हमारे पास 300, 300 आया, 20, 50 और 12, यानी 47/300। तो आर डबल डैश अगर हम निकालते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, 300/47। तो कंडीशन तो थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले अगर हम आप फिगर को गौर से देखेंगे तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे ऐसा है कि एक 15 वोल्ट का बैटरी है, ठीक है, मान लेते हैं ऐसे, और एक इधर से ऐड है, ठीक है, और दूसरी इधर से ऐड है, क्लियर। तो यहां पे जो आया है करंट रेसिस्टेंस इतना ओम आया है, और यहां पे जो रेसिस्टेंस आया है वो इतना ओम आया है। तो करंट का फ्लो मान लीजिए इधर से आया फिर इससे गया, यानी ये दोनों कनेक्शन जो है वो कैसा है, सीरीज में है। तो लिखेंगे टोटल रेसिस्टेंस इक्वल टू क्या होगा, अगर टोटल रेसिस्टेंस आप निकालते हैं बाय the way तो क्या आएगा टोटल रेसिस्टेंस, कैसे, क्योंकि ये जो है कनेक्शन आया वो सीरीज में आया, यहां से अगर कनेक्ट किया तो फिर डिस्ट्रीब्यूट हुआ, यहां आया, यहां से इधर आ गया, तो इसी को कनेक्ट कर रहा है। तो दोनों को आप ऐड कर लीजिए, जैसे ही ऐड करेंगे तो अगर इसको पॉइंट में अगर चेंज किए रहेंगे तो 3.33 आ रहा है, और इसको अगर पॉइंट में चेंज करेंगे तो क्या होगा, उसको अगर पॉइंट में चेंज किए रहेंगे तो 6.38 आएगा, 6.38 ओम। तो दोनों को अगर ऐड करेंगे 3.33 एंड 6.38 71 9.771 ओम। तो टोटल रेसिस्टेंस तो हमारे पास आ गया 9.71, ठीक है। तो टोटल रेसिस्टेंस आ गया, तो टोटल करंट भी निकाल लेंगे। तो total current I equal to V by R होता है। तो ये तो 15 वोल्ट पता है, ये 9.71, तो इन दोनों को अगर सॉल्व करेंगे 1.54 एम्पियर।
तो ये टोटल करंट हमारे पास आ गया। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स को इजीली सॉल्व करेंगे, लेकिन आप सबसे पहले आपको क्वेश्चन समझना होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे जैसा आप फिगर देख रहे हैं, डायग्राम में जैसा है उसी के अकॉर्डिंग चलते हैं। तो यहाँ पर भी पांच रेसिस्टेंस लगे हुए हैं, लेकिन सबका जो रेसिस्टेंस है उस सबका वैल्यू जो है 3 ओम ही है। तो ये सारे रेसिस्टेंस 3 ओम के लगे हुए हैं और हमें इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना है सर्किट में। तो सबसे पहले हम इस बात पे गौर करेंगे कि कौन सीरीज में, अगर सीरीज चेकआउट करते हैं तो आप ध्यान से देखेंगे कि 2 से जब करंट निकल रहा है तो 3 में डायरेक्टली चला जा रहा है, लेकिन जैसे ही 1 से निकल रहा है तो 4 में भी जा रहा है, 2 में भी जा रहा है, तो यहां तो सीरीज नहीं हुआ, ठीक है। और जैसे ही मान लीजिए 4 से निकल रहा है तो 5 में भी जा सकता है और 3 में भी आ सकता है, आ सकता है ना, कनेक्शन है तो दोनों तरफ। तो सबसे पहले हम निकालते हैं 2 और 3 का रेसिस्टेंस, ठीक है। तो रेसिस्टेंस पहले लिख लेते हैं R1, R2, R3, R4 और R5। यहां से कितना ओम है, 3 ओम है, क्लियर। तो सबसे पहले हम निकालते हैं रेसिस्टेंस R12, R1 और सॉरी R23, R23, R2 plus R3। तो ये भी 3 ओम है और ये भी 3 ओम है, टोटल कितना हो गया 6 ओम। तो R2 और R3 मिलके एक रेसिस्टेंस तो हम तय कर लिए। तो इसको थोड़ा सा फिगर में चेंजेस करेंगे, ठीक है। रफ डायग्राम अपन बना लेते हैं इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेसिस्टेंस लगा है वो R1 लगा है और यहाँ पे जो लगा है वो R4 लगा है ना, और यहाँ पे जो लगा है वो R5 लगा है, ऐसे है। और यहां से ऐसे जो लगा हुआ था दोनों ऐसे ऐसे R2 R3, तो दोनों तो मिल गया, जो मिल गया तो दोनों 6 ओम लिख दीजिए, ठीक है। R23 ऐसे भी लिख सकते हैं, R23 equal to 6 ohm, okay. तो ये फिगर आ रहा है। अब हम देखते हैं कि क्या होगा पैरेलल। तो अगर यहां से हम ऐसे करंट भेज रहे हैं, इधर भी जा रहा है इधर भी जा रहा है, यहां से भेजेंगे तो इधर भी जा सकता है इधर भी जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर इन दोनों को हम पहले फाइंड आउट कर लिए, जो हमारे फिगर में सबसे इजी दिखेगा उसको फाइंड आउट कर लो। तो सबसे पहले हम तो ये दोनों कैसा है, आपको सामने से दिख रहा है कि R23 और R4 जो रेजिस्टेंस है वो कैसा है, पैरेलल है या सीरीज है, क्योंकि ये दूसरे डायरेक्ट तो कनेक्ट है नहीं, या जब डायरेक्ट कनेक्ट नहीं है तो क्या है, पैरेलल है। तो इसका नाम दे दिया R234, okay. तो R23 plus R4, तो जो रिजल्ट हमारे पास आएगा वो किस तरह का आएगा देख लीजिए पहले। तो 3/6 1/2, ठीक है, कितना है 1/2, यानी R234 equal to 1/2, तो R234 equal to 2 ओम। जैसे ही हम कंपेरिजन किए तो क्या हो गया 2 ओम। जब ये 2 ओम हो गया, जब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, ये दोनों सॉल्व हो गया, इसी का रफ डायग्राम बनाते हुए चलते हैं, ठीक है। ये R1 हो गया बेसिक तौर पे, ये R5 हो गया, ठीक है। अब यहां पे जो कनेक्शन हो रहा है R1 और R5 के बीच में, ठीक है, ये कनेक्शन होगा 2 3 4 का, ठीक है, क्योंकि ये दोनों तो कनेक्ट होके इफेक्टिव रेजिस्टेंस बना लिया, तो ये दोनों तो अब रहे नहीं, अब ये रहा एक ही रहा, ठीक है। तो अब देखेंगे करंट इधर से आ रहा है, इधर गया और यहां से इधर हो गया, कोई डिस्ट्रीब्यूशन नहीं। यानी कि अगर R1 2 3 4 5 निकालते हैं तो लिख सकते हैं R1 plus R2 3 4 plus R5, यानी ये 3 ओम है, ये 2 ओम है और ये 3 ओम है, टोटल 8 ओम आ गया। तो इफेक्टिव रेसिस्टेंस कितना आ गया, वो कितना आया 8 ओम। सॉल्व कर लिए आसानी से। तो आप इस तरह से आप सोचते चले जाएंगे तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जो फिगर है इसमें बता रहा है कि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना है, ठीक है, जो सर्किट में जितने भी रेसिस्टेंस है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना है, पहली पॉइंट। दूसरी पॉइंट निकालना है कि जितने सारे रेसिस्टेंस है सब में करंट का फ्लो निकालना है, कितना करंट फ्लो हो रहा है। दूसरा पोटेंशियल निकालना है सारे के सारे रेसिस्टेंस में इंडिविजुअल। तो चलिए आते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे रेसिस्टेंस 2 3 4, सबसे पहले गिवन लिख लेते हैं 1 2 3 4 एंड 5, ठीक है। तो 1 के बारे में क्या दिया गया है, 1 है 2 ओम, ठीक है, 2 है 1 ओम, ठीक है, 3 कितना है, 3 है 2 ओम, और 4 है 3 ओम, और 5 2 ओम, इसी तरह का है। जो बैटरी कनेक्शन है वो 9 वोल्ट का है, ठीक है, कितने वोल्ट का है, 9 वोल्ट है, तो पोटेंशियल 9 वोल्ट इस तरह का है। तो जैसा कि आप क्वेश्चन में देख रहे हैं 2, 3 और 4 ये तीनों जो है वो कैसा है, कनेक्शन को एक सेकेंड के लिए रफली ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है, ऐसे ये R1 है, ये R4 है, ये R5 है, ठीक है, इस तरह से कुछ है, ये R2 है, ये R3 है। तो ये तीनों जो है वो कैसा है, पैरेलल में है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे 1 बाई R2 3 4, ठीक है, पैरेलल में है तो इस तरह से ऐड हो जाएगा, हो गया ऐड, क्लियर है। तो R2 के बारे में हमको पता है 1, R3 है 1/2 हो जाएगा, R4 3 है तो 1/3 हो जाएगा। तो बेसिकली हम निकालते हैं 6 + 3 + 2 11/6, ठीक है। तो R अगर 2 3 4 निकाल लेते हैं तो 6/11 ओम आ जाएगा। तो ये तो हमें मिल गया। नेक्स्ट फिगर पे आते हैं। तो अब जो करंट का फ्लो होगा वो इस तरह से दिखाएंगे, ठीक है। ये R1 है, ये R2 3 4 है, ठीक है, और ये R5 है। तो R1 के बारे में पता है 2 ओम है, ये क्या है 6/11 ओम है, और ये क्या है 2 ओम है, है ना। तो टोटल रेजिस्टेंस अब कैसा है, सीरीज में है। तो आर इफेक्ट निकाल लेते हैं, इफेक्टिव रेजिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। जो भी आएगा देख लेते हैं, 20 + 6 + 22, ठीक है, 50/11, ये आ गया टोटल रेजिस्टेंस हमारे पास, ठीक है। अगर करंट की बात करते हैं I, तो I equal to क्या होगा, V by R। V तो हमें पता है 9 वोल्ट, 50/11 यानी 99/50, ठीक है। अगर 99/50 अगर आ जाता है तो अप्रोक्सीमेटली जो है 2 ओम के बराबर आ जाए, 2 एम्पियर के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अगर 100 रहता तो 2 ओम एम्पियर आ जाता है ना, तो 2 एम्पियर के अप्रोक्सीमेटली बराबर हम लिखते हैं। तो अगर देखा जाए कि 1, 4 और 5 ये तीनों जो है उसमें करंट का फ्लो सीरीज में हो रहा है, सीरीज में है। यहां पर देखिए ये क्या है, सीरीज में है, करंट डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहा है। तो जितना R1 में रहेगा उतना ही R2 3 5 में रहेगा, उतना ही R5 में रहेगा, बोल सकते हैं। और वो कितना रहेगा, इतना करंट रहेगा, ठीक है। तो बोल सकते हैं I1 equal to I2 3 4 equal to I5। Clear दिख रहा है? चलिए इधर लिख लेते हैं, अगर नहीं दिख रहा होगा तो कोई बात नहीं। तो यहां पे जो है I जो है I1, ठीक है, यहां पर आते हैं equal to I 2 4 2 3 4 equal to I5, क्योंकि ये सीरीज में है तो सीरीज में करंट का डिस्ट्रीब्यूशन होता नहीं है, तो इस सब में मिल गया 2 एम्पियर के बराबर। क्लियर है। अब इनकी बारी आती है 2 3 4 में जो करंट है वो कितना है, 2 एम्पियर है, ठीक है, ओके। जो पोटेंशियल है वो क्या है, पोटेंशियल है। देखिए अब हम इसकी पोटेंशियल निकालते हैं कि पोटेंशियल कितना है। पहले तो हम समझ लेते हैं कि पोटेंशियल इसमें है क्या ना। ओके, 2 3 4 में पोटेंशियल कितना है, क्योंकि ये जो पोटेंशियल है ये टोटल सर्किट का है, तो सिर्फ 2 3 4 में पोटेंशियल अगर निकालते हैं तो V equal to क्या होता है, IR होता है। तो 2 3 4 इंटू R 2 3 4, ठीक है। I का वैल्यू हमें तो अप्रोक्सीमेटली मिला हुआ है 2 एम्पेयर, और रेसिस्टेंस भी मिला हुआ है 11 बाई 6, 6 बाई 11, 2 इंटू 6 बाई 11, ठीक है, 12 बाई 11 वोल्ट। क्लियर है। तो ये तो इसके लिए आ गया। अभी एक बात बताते हैं कि सब में अगर पैरेलल कनेक्शन होता है, सपोज that connection अगर पैरेलल होता है तो एक चीज समझ लो, पोटेंशियल जो होगा वो कांस्टेंट रहेगा, उसमें जो वेरिएबल रहेगा वो करंट होगा, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन उसी का हो रहा है। तो यानी इस वाले कंडीशंस में पोटेंशियल 12/11 फिक्स हो गया, ठीक है। हमें इस सब में क्या बताना है, करंट बताना है कितना फ्लो हो रहा है। टोटल तो हमें मालूम चल गया कि 2 एम्पेयर फ्लो हो रहा है, लेकिन ईच रेसिस्टेंस के अंदर कितना फ्लो हो रहा है, लेकिन ईच रेसिस्टेंस के अंदर कितना फ्लो हो रहा है, ठीक है, क्लियर हो गया। तो सबसे पहले V2 निकाल लेते हैं। V2 सॉरी I2 निकाल लेते हैं क्योंकि ठीक है, I equal to क्या होता है, V by R, I equal to V by R, V तो हमें पता है और R R2, यानी 12 बाई 11 बाई 2, 2 का वैल्यू कितना है देख लीजिए 1, यानी 12 बाई 11 एम्पियर। ओके, तो इसमें 12 बाई 11 एम्पियर फ्लो किया। अब I3 भी निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे क्या है 12 बाई 11 इंटू 2, ठीक है, 3 में क्या है 2 है, तो 6 बाई 11 एम्पियर। I4 के बारे में देख लेते हैं, यहाँ पर तो 3 है, 12 बाई 11 3 4, 4 बाई 11 एम्पियर। तो इस तरह से सारे रेसिस्टेंस में करंट पता चल गया। 1 में कितना आया बाय the way 2 ampere के अप्रोक्सीमेटली, 5 में भी 2 एम्पियर, 2 में कितना आया देख लीजिए वहां से 12 बाई 11 एम्पियर, 3 में 6 बाई 11 एम्पियर, 4 में 4 बाई 11 एम्पियर। तो इतना करंट का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, ठीक है। और कुछ पूछ रहा है करंट के बारे में, ये तो करंट के बारे में पता चल गया, ये बताना है कि सबके अंदर पोटेंशियल कितना रहेगा। तो अगर बात करते हैं पोटेंशियल्स का, ठीक है, तो यहाँ पे जो पोटेंशियल्स है, ठीक है, यहाँ पे पोटेंशियल्स है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, अलग अलग पोटेंशियल्स हो जाएगा, क्योंकि जब कनेक्शन सीरीज में रहता है तो पोटेंशियल चेंज होता है, करंट फिक्स रहता है। तो करंट तो हमारे पास 2 एम्पियर आ गया है, ठीक है। तो अगर V1 के बारे में पता करते हैं IR1, ठीक है, और तो सबसे पहले IR1, I का वैल्यू 2, R का भी वैल्यू 2, 4 वोल्ट आ गया। दूसरा है 2 3 4, IR 2 3 4, clear. I का वैल्यू ये है और ये कितना है 2 3 4 का 6 बाई 11, रेसिस्टेंस यही आया है ना, तो यानी 12 बाई 11 वोल्ट। और 5 का निकालेंगे तो I5, ठीक है, I5 अगर निकालेंगे I into 5 R5, 2 into 5 का कितना आया 2, ये भी 4 वोल्ट आ गया, ठीक है। V1 आया 4 वोल्ट, V2 3 4 आया है 12 बाई 11 वोल्ट, और V5 जो आया है 4 वोल्ट आया है, ये आया है हमारे पास। इससे थोड़ा आगे बढ़ते हैं कि V2 equal to V3 equal to V4 equal to 12 by 11 volt, ठीक है। जितना यह इसमें आ गया वो सब इक्वल रहेगा, क्योंकि जब पैरेलल में कनेक्शन होता है तो पोटेंशियल क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। बात समझ में आ रही है।
कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। अगर और ज़्यादा न्यूमेरिकल्स आपको सीखना है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए, ताकि अगर ज़्यादा मेरे पास कमेंट आते हैं तो मैं एक एक्स्ट्रा वीडियो बनाऊंगा सिर्फ न्यूमेरिकल्स के लिए।